संस्कृति को लेके क्या सोचा है आपने, क्या कुछ किया जाना चाहिए Madhya Pradesh में?
तो संस्कृति विभाग के अंतर्गत जो Madhya Pradesh की संस्कृति है दुनिया के सामने लाने की ज़रूरत है।
जी।
और Madhya Pradesh की संस्कृति, बुंदेलखंड की संस्कृति आ, बड़ी ही अच्छी संस्कृति है, जिसमें तमाम नैतिक मूल्यों का हम पालन करते हैं। बच्चियों को कन्या मानने की संस्कृति, उनको देवी मानने की संस्कृति, उनके चरण स्पर्श करने की संस्कृति। तो सांस्कृतिक दृष्टि से हमारा Madhya Pradesh बहुत समृद्ध है और उसकी, उसके गौरवशाली अतीत को हम दुनिया के सामने रखें, ऐसा संस्कृति विभाग का प्रयास है। संगीत में भी हमारा प्रदेश आगे जाए, तानसेन समारोह ग्वालियर में होता है। अभी हमने गिनीज बुक में भी रिकॉर्ड दर्ज किए, खजुराहो में कथक नृत्य का रिकॉर्ड दर्ज हुआ, तबला वादन का रिकॉर्ड दर्ज हुआ और अभी महाकाल में डमरू वादन का।
जी जी डमरू का।
तो ये हमारी संस्कृति को हम आगे बढ़ाने के लिए, हमारी परंपराओं को आगे बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं।
Madhya Pradesh, Madhya Pradesh एक अच्छा डेस्टिनेशन हो गया फिल्म शूटिंग का, और अभी जो स्त्री टू, टू आ रही है वो भी चंदेरी में शूट हुई है।
Madhya Pradesh जो है मोस्ट फ्रेंडली फिल्म सिटी का अवार्ड ही Madhya Pradesh को मिला हुआ है। साढ़े चार सौ से ज़्यादा फिल्मों की शूटिंग Madhya Pradesh में हुई है और उसके लिए पर्यटन विभाग अनुदान देने का भी काम करता है कि आप आइए Madhya Pradesh में फिल्म बनाइए, और जो सरकार का अनुदान है, सरकार अनुदान भी देती है और लोग Madhya Pradesh में आकर फिल्म शूटिंग करना चाहते हैं।
और फिल्म शूट करने लगे। सर ये हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ हैं अंचल जी, आपसे कुछ सवाल पूछना चाहेंगे।
नमस्कार।
सर, मेरा सवाल यह है कि Madhya Pradesh में पर्यटन की अपार संभावनाएँ हैं और जहाँ पर्यटन होता है वहाँ पर रोजगार के अवसर भी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो चूँकि आपका सोचना एक अलग दिशा में सोचते हैं आप, अ, यु-, युवाओं के बारे में भी और प्रदेश के बारे में भी, तो ऐसी क्या योजनाएँ आप नवाचार करने वाले हैं कि इसको और पंख लगे?
देखो, पर्यटन के क्षेत्र में जितने रोजगार जनरेट किए जा सकते हैं, तो जो सरकार की जो मंशा है कि हम रोजगार देना चाहते हैं, तो पर्यटन में मान लो हम एक एमपीटी का होटल खोलते हैं तो कम से कम सौ लोगों को रोज़गार मिलता है।
बिल्कुल।
फिर अभी स्टे होम की भी कर परिकल्पना हम लेके आए हैं कि जो लोग हमारी संस्कृति से परिचित होना चाहते हैं, गांव में लोग किस प्रकार से रहते हैं, तो उसके लिए Homestay बनवा रहे हैं, उसके लिए सरकार अनुदान दे रही है।
जी।
तो जब वो व्यक्ति Homestay में आके रहता है, बाहर का व्यक्ति चाहता है कि हम गांव की संस्कृति के बारे में जानें, तो वैसे ही घर बना देते हैं जैसे गांव में होते हैं। चूल्हे वाली रोटी उनको खिलाते हैं, बैलगाड़ी की यात्रा उनको करवाते हैं, वहाँ जो भजन होता है उसमें उनको पार्टिसिपेट करवाते हैं, और वहाँ के जो व्यंजन हैं, मुख्य व्यंजन, वो व्यंजन का भी उनको आनंद मिलता है गांव में, जैसे दही बड़ा बनता है या जो भी मुख्य व्यंजन है। तो ये जो Homestay की परिकल्पना है, तो अभी ये पर्यटन विभाग ने तय किया है कि अब Madhya Pradesh में एक हज़ार Homestay हमको बनाना है, जिसमें अभी एक सौ पचास से ज़्यादा Homestay बन के संचालित होने लगे हैं। ऑनलाइन उनकी बुकिंग होती है, विदेश के लोग भी आते हैं, और जो देश के लोग भी गाँव की संस्कृति को जानना चाहते हैं कि गाँव में कैसा क्या कल्चर है। पता चला कि भाई जैसे गाय चराने के लिए लोग जाते हैं तो विदेश के लोग आते हैं तो उनको वो एक उनको बड़ा मज़ा आता है, क्रेज होता है कि वो भी वीडियो डालते हैं कि भैया हम गाय चराते हुए या भेड़ चराते हुए, बकरियाँ चराते हुए।
क्रेज क्रेज रहता है।
तो कुल मिला के ये भी एक रूरल टूरिज़्म, ग्रामीण में जो टूरिज़्म बढ़े इसके लिए भी सरकार प्रयास कर रही है। और होटल्स तो निरंतर खुल ही रहे हैं, तो एमपीटी के माध्यम से भी। और अभी हमने एक बात और तय की है कि जैसे मान लो जिस क्षेत्र में अपना एमपीटी का होटल खुला है, सारा मीनू तो रहेगा, उसमें एक दो मीनू वहाँ के स्थानीय व्यंजनों के भी रहेंगे। तो अभी कल बैठक हुई तो मैंने कहा कि भाई वो मीनू तो रहेगा, साथ में वहाँ के स्थानीय व्यंजन हैं, बुंदेलखंड में मान लो जाते हैं तो वहाँ के दो तीन व्यंजन उसमें शामिल कर लें, ताकि लोगों को ये पता चले कि स्थानीय स्तर पर कौन से व्यंजन, क्या मुख्य चीज़ें यहाँ के लोग खाते हैं, भोजन करते हैं। तो ये भी प्रयास चल रहे हैं लगातार।
राजनीति में किसको अनुसरण करते हैं आप? क्योंकि राजनीति सेवा क्षेत्र का काम है, लोगों की सेवा और जनता की करनी। किससे प्रभावित हैं आप? किसी भी दल का नेता या कोई भी ऐसा जिससे आप प्रभावित?
राजनीति में शुरू में मैं अटल बिहारी वाजपेयी से प्रभावित रहा। जब मैंने राजनीति शुरू की तो उनको देखता था, और मूल रूप से फिर माननीय नरेंद्र मोदी जी भी हमारे बीच में आए तो उन्होंने तो विश्व स्तर पर अपनी पहचान बनाई। आज अमेरिका चले जाओ तो मोदी मोदी, इंग्लैंड चले जाओ तो मोदी मोदी, देश के किसी भी कोने में, विश्व के किसी भी कोने में चले जाओ तो आज मोदी मंत्र गूंज रहा है। तो कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी जी, माननीय नरेंद्र मोदी जी विश्व के लीडर बन के उभरे हैं, तो उनको भी फॉलो कर रहे हैं और निरंतर सीख भी रहे हैं देश, समाज और राष्ट्र के लिए राजनीति कैसे की जाए।